सो हेलो गाइस, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे channel के अंदर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप ऐसा design क्रिएट कर सकते हो। सो जैसे कि आप अभी स्क्रीन पे देख रहे हो, यहाँ पर हमने कुछ दिन पहले आपको एक लॉगिन और साइन अप का जो एआई फाइल दिया था, सो उसी के बारे में मैं आज आपको बताऊंगा कि कैसे आप ऐसा design क्रिएट कर सकते हो। तो ये जो design है, ये design क्रिएट करना काफ़ी ज़्यादा सिंपल है। सो चलिए वीडियो को यहाँ पर शुरू करते हैं। लेकिन इस वीडियो को शुरू करने से पहले बता दूँ, अगर आप हमारे channel पर नए हो तो channel को जरूर सब्सक्राइब करना, वीडियो को अगर अच्छा लग जाए तो एक लाइक करना, शेयर करना। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइस, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर हमने एक ब्लैंक स्क्रीन लिया है, एक ब्लैंक प्रोजेक्ट लिया है। अब इसके बाद मैं क्या करूँगा गाइस, मैं एक मेन अरेंजमेंट लूँगा, ठीक है। तो चलो मैं यहाँ पर एक वर्टिकल अरेंजमेंट ले लेता हूँ और इसका हाइट एंड विड्थ को मैं फिल टू पेरेंट कर देता हूँ। इसका नाम मैं रख देता हूँ मेन अरेंजमेंट। सो गाइस यहाँ पर इसका जो एलिगेंट हॉरिजॉन्टल है, इस सभी को मैं सेंटर कर देता हूँ। अब गाइस इसके बाद ये जो दो चीज़ आपको दिख रहा है, ये गाइस हमने टैब लेआउट के अंदर बनाया है। सो चलिए यहाँ पर मैं टैब लेआउट का जो कंपोनेंट है उसको ले लेता हूँ। अब गाइस इसका जो विड्थ है उसको मैं फिल टू पेरेंट कर देता हूँ। अब गाइस यहाँ पर देखो टैब एक्टिव टेक्स्ट कलर, अब ये क्या चीज़ है मैं आपको बता देता हूँ। सो गाइस यहाँ पर देखो जब टैब पे कोई सिलेक्ट करेगा, ठीक है, जो सिलेक्ट वाला पोजीशन है उसका कलर क्या होगा, ठीक है। सो यहाँ पर देखो इसका जो कलर है इसको हमने ग्रे रखा है। सो इसी वजह से गाइस मैं इसको क्या कर दूंगा, ग्रे कर दूंगा, ठीक है। सिलेक्ट होने, होने के बाद क्या कलर होगा टेक्स्ट का वो मैं यहाँ पर सेट कर देता हूँ। अब गाइस टैब का जो बैकग्राउंड कलर है, ये जो पीछे का बैकग्राउंड कलर है ये हमने वाइट रखा है, तो सिंपली मैं इसको वाइट कर दूंगा यहाँ पर। अब गाइस आता है tab indicator colour. So guys tab indicator colour ये है, ये जो नीचे वाला आप दिख रहे हैं, ठीक है। जब कोई भी पॉइंट पे सिलेक्ट करेगा जो ये इंडिकेटर है ये वहीं पर चला जाएगा, ठीक है। जो ये इंडिकेटर का कलर आप क्या रखना चाहते हो वो भी आप यहाँ पर सेट कर सकते हो। सो मैं यहाँ पर ग्रीन कर देता हूँ। अब इसके बाद गाइस यहाँ पर आता है tab text colour. So guys यहाँ पर देखो ये जो सिलेक्ट हुआ है ये तो ग्रे कलर का है, लेकिन ये जो सिलेक्ट नहीं हुआ है ये कलर आप क्या रखना चाहते हो वो आप यहाँ से सेट कर सकते हो, ठीक है। सो मैं यहाँ पर ट्रायल रख देता हूँ इसको। ओके, सो यहाँ पर हमारा जो टैब लेआउट का प्रॉपर्टीज है इसको हमने कंप्लीट कर लिया। अब चलो यहाँ पर गाइज मैं एक और लेआउट ले लेता हूँ जिसका नाम मैं रखता हूँ लॉग इन अरेंजमेंट। तो इसका विड्थ मैं फिल टू पेरेंट करूँगा और हाइट को मैं ऑटोमेटिक रहने दूंगा। अब गाइस इसके बाद मैं यहाँ पर एक स्पेस लूँगा और इसका जो एलिगेंट हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल है इस सभी को मैं सेंटर कर देता हूँ। तो चलो गाइस सबसे पहले ये जो अरेंजमेंट है इस अरेंजमेंट का मैं रीनेम कर देता हूँ और इसका नाम देता हूँ लॉग इन अरेंजमेंट। अब इसके बाद गाइस यहाँ पर जो हमने स्पेस लिया है, ठीक है, तो इसका जो हाइट है इसको मैं रख देता हूँ 11 पिक्सल। अब गाइस यहाँ पर मैं दो टेक्स्ट बॉक्स को ड्रैग ड्रॉप कर लेता हूँ यहाँ पर। अब इन दोनों का विड्थ मैं फिल टू पेरेंट कर देता हूँ। अब इस फिल टू पेरेंट करने के बाद यहाँ पर जो हिंट है इस सभी को मैं चेंज कर देता हूँ और इन दो टेक्स्ट बॉक्स का मैं रीनेम भी कर देता हूँ। सो गाइस यहाँ पर हमने हिंट चेंज कर दिया और इन दो टेक्स्ट बॉक्स का रीनेम भी कर दिया। अब गाइस यहाँ पर देखो ये जो गाइस बॉर्डर है, ठीक है, सो ये गाइज ये जो बॉर्डर है इस बॉर्डर को हम ब्लॉक के अंदर क्रिएट करेंगे, ठीक है। कैसे क्रिएट करेंगे वो आपको आगे जाके पता चलेगा, ठीक है। अब गाइज यहाँ पर जो बटन है इस बटन को हमको क्रिएट करना है। सो गाइज ये जो बटन है इस बटन को हमने क्रिएट किया है कार्ड व्यू जो लेआउट है उसकी मदद से, ठीक है। सो चलो यहाँ पर मैं कार्ड व्यू ले लेता हूँ और गाइज यहाँ पर जो एलिगेंट हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल है इन दोनों को मैं सेंटर कर देता हूँ। इसका बैकग्राउंड कलर मैं एक दे देता हूँ, यहाँ पर पर्पल दे देता हूँ। ओके, अब इसका जो विड्थ है इसको मैं फिल टू पेरेंट कर देता हूँ और यहाँ पर जो कॉर्नर रिड्यूस है इसको मैं थर्टी कर देता हूँ। ओके, अब गाइस इसको मैं फुल क्लिकेबल कर देता हूँ। अब गाइस इसके अंदर मैं एक लेबल लूँगा। सो यहाँ पर मैं लेबल ले लेता हूँ और लेबल का जो टेक्स्ट है उसको मैं वाइट कर देता हूँ। अब गाइस यहाँ पर मैं लेबल के टेक्स्ट को हटा के कर दूंगा साइन इन। ओके गाइस, तो यहाँ पर गाइस हमारा ये बन गया, ठीक है। अब ये जो डिज़ाइन है ये डिज़ाइन को मैं ब्लॉक के अंदर क्रिएट करूँगा, ठीक है। सो अभी ये जो डिज़ाइन है ये कैसा दिखेगा अभी आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा कि कैसा ये डिज़ाइन अभी दिख रहा है, लेकिन बाद में हम ब्लॉक में जाके इस डिज़ाइन को ऐसे क्रिएट करेंगे, ठीक है। ओके सो गाइज यहाँ पर हमने जो साइन इन का काम है इसको अभी कर लिया है, ठीक है। सो अब मैं इसको गाइज क्या करूँगा, इसको इनविजिबल करूँगा। अब मैं साइन अप का काम करूँगा। सो ये साइन अप का भी सेम टू सेम है। सो मैं यहाँ पर एक वर्टिकल अरेंजमेंट ले लेता हूँ, इसका विड्थ मैं फिल टू पेरेंट कर देता हूँ, एलिगेंट हॉरिजॉन्टल सभी को सेंटर कर देता हूँ। ओके, अब गाइज मैं यहाँ पर टेक्स्ट बॉक्स ले लेता हूँ। सो गाइज यहाँ पर देखो, यहाँ पर हमने दो टेक्स्ट बॉक्स लिया है हॉरिजॉन्टली, एक है फर्स्ट नेम के लिए, एक लास्ट नेम के लिए। सो इसी वजह से गाइज मैं यहाँ पर एक हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट लूँगा, इसका विड्थ मैं फिल टू पेरेंट करूँगा और एलिगेंट हॉरिजॉन्टल को सेंटर और इसको भी सेंटर कर दूंगा। और करने के बाद गाइज यहाँ पर मैं दो टेक्स्ट बॉक्स ले लूँगा, ठीक है। सो यहाँ पर मैं दो टेक्स्ट बॉक्स ले लेता हूँ और इन दो टेक्स्ट बॉक्स का विड्थ जो है वो मैं फिल टू पेरेंट कर देता हूँ। सो अब गाइज यहाँ पर देखो गाइज हमने और तीन टेक्स्ट बॉक्स लिया है, नंबर के लिए, पासवर्ड के लिए और कंफर्म पासवर्ड के लिए, ठीक है। सो मैं यहाँ पर तीन और टेक्स्ट बॉक्स ले लेता हूँ और इन तीनों का विड्थ मैं फिल टू पेरेंट कर देता हूँ। ओके अब गाइज ये सभी टेक्स्ट बॉक्स का नेम और हिंट मैं यहाँ पर चेंज कर देता हूँ। अब गाइज यहाँ पर हमने सभी का रीनेम और जो हिंट है उसको डाल दिया। अब गाइज यहाँ पर मैं सेम तरीके से वही एक और साइन अप का बटन क्रिएट करूँगा। सो मैं यहाँ पर एक कार्ड भी लूँगा, इसका विड्थ में रखूँगा फिल टू पेरेंट और इसका जो हॉरिजॉन्टल एलिगेन है उसको सेंटर, इसको भी सेंटर कर दूंगा। और इसका जो बैकग्राउंड कलर है ये मैं यहाँ पर ब्लू रख रहा हूँ, आप चाहे तो कुछ भी रख सकते हो, ठीक है। और इसके बाद जो कॉर्नर रिड्यूस है इसको मैं थर्टी कर देता हूँ, इसको मैं फुल क्लिकेबल कर देता हूँ और इसके अंदर मैं एक और लेबल ले लेता हूँ और लेबल का जो टेक्स्ट है उसको कर देता हूँ वाइट और जिसका टेक्स्ट इसको मैं चेंज कर देता हूँ साइन अप।
सो अभी हमने गाइस यहाँ पर जो डिज़ाइन का काम है इसको कर लिया है। अब गाइस यहाँ पर जो ये जो डिज़ाइन है इसको आप कैसे क्रिएट करोगे ये मैं आपको बताऊंगा अब, ठीक है। अब गाइस इसके लिए आपको यहाँ पर एक कंपोनेंट की ज़रूरत पड़ेगी kodular के अंदर, जिसका नाम है डेकोरेशन कंपोनेंट, ठीक है। सो इस डेकोरेशन कंपोनेंट को आपको यहाँ पर ड्रैग ड्रॉप करना है। ओके गाइज, अब गाइज मैं यहाँ पर लॉगिन अरेंजमेंट को विजिबल कर लेता हूँ और ये जो साइन अप अरेंजमेंट है इसको मैं भी इनविजिबल कर देता हूँ। अब गाइज चलो ब्लॉक्स पे चलते हैं। सो ब्लॉक्स पे जाने के बाद गाइज मैं सबसे पहले टैब लेआउट के साथ इन दो लेआउट को मैं सबसे पहले क्या करूँगा, ऐड करूँगा, ठीक है। सो टैब लेआउट के अंदर हमने हमको ये ब्लॉक लेना है। अब मैं इसको स्क्रीन वन इनिशियलाइज के अंदर लगा देता हूँ। ओके, सो इसका मैं नेम दे देता हूँ कि लॉगिन। ओके, अब गाइस यहाँ पर जो आइकॉन है ये आप चाहो तो दे सकते हो, लेकिन मैं इसको ब्लैंक रख देता हूँ, ठीक है। उस साथ साथ मैं साइन अप का भी कर लेता हूँ यहाँ पर। ओके गाइस यहाँ पर हमने दो टैब क्रिएट कर लिए। अब गाइस कौन से टैब पे क्लिक करने के बाद कौन सा अरेंजमेंट विजिबल होगा वो मैं यहाँ पर दे देता हूँ। सो यहाँ पर गाइस आफ्टर सिलेक्शन का आपको ऑप्शन मिलता है। सो इफ़ आपको यहाँ पर इक्वल का ब्लॉक लेना है, if get tab is equal to login, अगर लॉगिन हुआ तो मैं क्या करूँगा, ये जो लॉगिन का अरेंजमेंट है इसको विजिबल कर दूंगा, ठीक है। और ये जो साइन अप का अरेंजमेंट है इसको मैं इनविजिबल कर दूंगा। और इसके बाद मैं यहाँ पर एल्स if का एक और कंडीशन ले लेता हूँ, और अगर टैब नेम साइन अप होता है सो गाइज मैं क्या करूँगा, साइन अप का जो अरेंजमेंट है इसको विजिबल ट्रू कर दूंगा और जो लॉगिन का अरेंजमेंट है इसको विजिबल फॉल्स कर दूंगा। सो ओके गाइज यहाँ पर हमारा जो टैब लेआउट है वो बन गया, ठीक है। अब गाइज यहाँ पर जो ये डिज़ाइन है इसको अब मैं बनाऊंगा, ठीक है। सो गाइज इसके लिए मैं यहाँ पर स्क्रीन वन के अंदर ही इसको काम कर लेता हूँ, ठीक है। सो गाइज देखो गाइज यहाँ पर हमको टोटल एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात जो टेक्स्ट बॉक्स है, ठीक है, सात टेक्स्ट बॉक्स का डिज़ाइन सेम टू सेम करना है, ठीक है। और यहाँ पर गाइस डेकोरेशन के अंदर ऐसा डिज़ाइन क्रिएट करने के लिए कंपोनेंट मिल जाता है, ठीक है, एक ब्लॉक मिल जाता है जिसकी मदद से हम ये जो डिज़ाइन है इसको क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। अब हमको यहाँ पर मल्टीपल टेक्स्ट बॉक्स को लगाना है, तो अब मैं कैसे करूँगा इसको, ठीक है। सो सबसे पहले मैं यहाँ पर फॉर ईच आइटम का एक लूप लूँगा, ठीक है, और यहाँ पर मैं मे का लिस्ट कर लूँगा इसको, ठीक है। और यहाँ पर हमने टोटल सात जो टेक्स्ट बॉक्स लिया है तो सात यहाँ पर मैं आइटम ले लूँगा। अब हर एक टेक्स्ट बॉक्स का ये जो निचला वाला हिस्सा, मतलब जो आपको अंत में जो ब्लॉक मिलता है, ठीक है, उसको आपको यहाँ पर लगाना है, ठीक है। सो मैं सभी को यहाँ पर लगा देता हूँ, सातों जो टेक्स्ट बॉक्स है सभी सातों टेक्स्ट बॉक्स का। ओके गाइज, सभी को हमने यहाँ पर लगा दिया। अब सभी का मैं जो शेप है इसको चेंज कर दूंगा। सो यहाँ पर हमको कंपोनेंट देना है। सो कंपोनेंट हो गया ये आइटम। अब गाइज इसका जो बैकग्राउंड कलर है, सभी जो टेक्स्ट बॉक्स का बैकग्राउंड कलर मैं वाइट कर दूंगा। सो बैकग्राउंड कलर वाइट। अब बॉर्डर कलर यहाँ पर देखो गाइज, यहाँ पर बॉर्डर कलर ब्लैक है। सो चलो इसको मैं ब्लैक कर देता हूँ। अब गाइज क्या आप इस टेक्स्ट बॉक्स को राउंडेबल रखना चाहते हो वो भी यहाँ पे दे सकते हो। अगर आप राउंडेबल रखना चाहते हो तो यहाँ पर आप ट्रू कर दो, नहीं तो यहाँ पर आप फॉल्स कर दो। मैं यहाँ पर फॉल्स कर देता हूँ। अब गाइज इन सभी जो टेक्स्ट बॉक्स है सभी का लेफ्ट राइट और टॉप और बॉटम का जो मार्जिन भी मैं यहाँ पर सेट कर सकता हूँ। सो सभी का मैं मार्जिन यहाँ पर सेट कर देता हूँ। सो मार्जिन यहाँ पर मैं सेट कर देता हूँ इसको। सो यहाँ पर मैं आइटम ही लगा देता हूँ यहाँ पर। अब वैल्यूज़ के अंदर मैं डाल देता हूँ। सो ये जो लेफ्ट राइट बॉटम और टॉप सभी का मार्जिन मैं यहाँ पर टेन कर देता हूँ इसको। अब गाइज आपका डिज़ाइन कुछ ऐसे दिखेगा, ठीक है। तो गाइज इसी प्रकार से आप ऐसा डिज़ाइन क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। और गाइज इसको आप फायरबेस के साथ कनेक्ट करने के लिए मैं एक अलग वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। और उस वीडियो में मैं आपको फायरबेस के साथ कैसे कनेक्ट करते हैं वो भी बताऊंगा। सो गाइज उम्मीद करूंगा कि आपको ये वीडियो पसंद आया है। और आपको गाइज ये वीडियो पसंद आ गया है तो एक लाइक करना, चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करना। तो गाइस बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।